जहें दोस्तो स्वागत है आपका जॉब अलर्ट में जो कि मैं हिमाचल प्रदेश की एक गुड न्यूज देकर आया हूँ और गुड न्यूज यह है कि हिमाचल हाई कोट की जो है न्यू वकैंसिस जो है वो निकल चुकी है तो हम उन वकैंसिस के बारे में आज जानेंगे य यह डोकुमेटेशन ही अठाई से पच्चिस के बीच में निकली थी अगस्त को जो क्लियर हुई है और आज के यह न्यूज है अपडेटिड न्यूज है कि हाई कोट में जो है वो हिमाचल पदेश शिमला में जो है न्यू वकैंसिस आई है तो आज हम जानेंगे कि कौन- सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि यह वकैंसियां जो भरना फॉर्म फिलप होने के लिए श्टार्टिंग डेट जो है वो पांच सेक्टमबर है पांच सेक्टमबर से भिया फॉर्म भरे जाएंगे और इसकी क्लोजिंग डेट तीस तारीक है रात को बारा बजे तक आप फिलप कर सकते हो ठीक है यह आप फॉर्म फिलप करने की तारीक है ध्यान से डिर्क्र लिजिए लिख लीजिए कहीं पे अपना जो है वो रिमाइंडर लगा लीजिए कि भिया पांच सेक्टमबर को मैंने हाई कोर्ट का फॉर्म फॉर्म फिलप करना है और यह जो फॉ पौर्टल पे जाकर online form fill up कर सकते हैं. जितने भी उमिदवार हैं वो अपनी उमिदवारी यहां से Ta çek सकते हैं यनि कि अपना जो form है वो यहां पर आकर fill कर सकते हैं पांच सक्टमबर से. तो थोड़े ही दिन रहे गये हैं टो बचो यह notification ध्यान से देख क्लास थर्ड नमबर है, मौड नमबर डी है, यानि कि थर्ड क्लास पर आता है, रेगुलर बेसिस पर रखी जाती है, इसलिए कहा है सरकारी यानि कि पक्ती नौकरी है, टोटल पोस्ट पांच हैं, जिसमें अन्रिजर्वड हैं सभी की सभी, क्लियर कट, यानि कि सभी को सभी जो आ जाएंगे टॉप पर वो रख लिए जाएंगे, जो रहागे सो रहागे, ठीक है भी या, ग्रेजुएशन विद् थ्री एर एक्सपिरियन्स एज़ इस टेनो टाइपिस्ट का होना चाहिए, यानि कि कहीं पे बंदे नहीं जो है तीन ए किया साल का डिगरी, ग्रेजुशन की हो, और साथ में एक्सपिरियन्स होना चाहिए, या जज़्बेंट राइटर होना चाहिए, स्टेनो ग्राफर इन एनी गवर्मेंट, ओफिस का भी भर सकता है, या रेपुरेटिट और्गनाइजेशन का कोई परसंस होता है, वो भी भ इस परकार से दूसरी पोस्ट है, ट्रांसलेटर की, जो ग्लास थर्ड है, रेगुलर बेसिस पर होगी, और ये भी दो पोस्टे हैं और क्लियर कट है, अन्रिजर्वड है, कोई इसमें कोटा नहीं लगा, ये सबसे अच्छी चीज़ है, कि कोई कोटा नहीं है, डिरेक्ट फॉर्म फिलब करिए, और फॉर्म फिलब करके अपने आ 22,700 रुपए जो हैं, वो पे मैट्रिक्स आपको अलग से दिये जा रहे हैं, बहुत ही अच्छी जॉप्स हैं भीया, इतनी बढ़िया नौकरी कहां मिलेगी भीया, देखो 38,000 प्या ऐसे ही मिल रहा है, पचास प्रतीशत मार्क्स जो हैं वो लिये होने चाहिए, में graduation के लिए बोल रहे हैं, have studied, have studied Hindi as a subject at the graduation level, और graduation level पर हिंदी पढ़ी होनी चाहिए, recruitment जो है वो competitive exams के ओपर examination पर ही होगा, schedule जो होगा वो fourth का होगा, तो ये आपने ध्यान रखना है, next job आ जाती है, translator उर्दू, जिनको उर्दू आती है, वो भर सकते हैं, एक ही post है, unreserved है, और clear cut है, इसकी भी salary ब्राबर ही है, 38,500, तो कि grade number third आ रहा है, तो ये सभी grade 3 की जो post ने होती है, उसकी salary सेम होती है, graduation मांगी है, 50%, English रखी होनी चाहिए, और Hindi subject होना चाहिए, graduation level तक, या फिर बंदे को जो है, candidate however must studied Urdu in matriplication, या Urdu पढ़ी होनी चाहिए, दसमी तक, तो वो बंदा भी, जो है, वो competitive को भर सकता है, और competitive exam होगा, schedule fourth के अनुसार, और जो चैनित होगा फिर उसके बाद, translator in Punjabi, इसकी post है, एक post इसकी है, unreserved है, बहुत अच्छी बात है, 38,500, जो है, वो इसकी salary रहेगी, सेम, इसी परकार से 50% हिंदी और English जो है, वो उनको आनी चाहिए, और graduation level तक पड़ी होनी चाहिए, या दसमी तक जो है, वो पंजाबी पड़ी होनी चाहिए, अगली job आ जाती है, assistant programmer की, on the basis of contact basis, total post एं एक ही है, SC के category के लिए है ये, और 38,500 है, BA ये, BTEC किया होना चाहिए, या IT, ये equivalent to technical qualification होनी चाहिए, secondly अगर नहीं है तो BSC, BA, Bcom, first division से pass होना चाहिए, और graduate diploma होना चाहिए, उसके साथ, यानि की computer का, DCA का, दो year का experience होना जरूरी है, सिस्टम के ओपर, किसी भी equivalent कुछ भी हो सकता है, equal कोई भी आप post के लिए भर सकते हैं, तो इसी परकार से और भी उन्होंने अलग-लग मांगे हैं, diploma वाले भी भर सकते हैं, तो इसको एक बार आप read कर दीजेगा, कि किस परकार से हम form clip कर सकते हैं, अगली post आ जाती है, clerical की बहुत ही उन्दा है, सब बैचों के लिए ये regular basis पर है, मगर ये बता देता हूँ बैचों, 15 post हैं, जिसमें unreserved, जो हैं वो सिर्फ चार है, एक clear cut, तीन anti-crafted, और SC की तीन है, ST की आपकी तीन है, clear cut हैं सभी की सभी, EWS और PH की हैं, और 20,200 salary इन्हों ने बताई हुई है, इसकी तोड़ी सी कम है, इसमें clerical वालों की, ठीक हैं, और typing speed का test होगा, आपका तो 30 words, per minute आपको लिखने हैं, English में, जो की आपके computer based रहेगा, और इसके बाद after qualifying the screening test, के बाद आपको रखा जाएगा, competitive examination के बाद ही, आपका ये paper जो है, वो clear करने के बाद आप आगे जाएंगे, driver की पोस्टें आई हुई हैं, जो की undeserved हैं, total 6 पोस्टें हैं, SC की 111 और EWS की 3 है, 21,300 इसकी salary है, और heavy vehicle का जो है license मांगा है, at least जो है, जो candidate है, वो दसमी किया होने चाहिए, तो ये fill up कर सकता है, next आगे जता है, 5 करमचारी की पोस्ट मांगी हुई है, total 4 पोस्टें हैं, तो 4 पोस्टें, 1,1,1,1,1, सभी पोस्टें हैं, चाहिए unreserved, SP, EWS और PH की, और 18,000 total salary रहेगी, interview होगा direct, और कुछ नहीं है, और दसमी की होनी चाहिए, experience होना चाहिए, उसका satisfy का वो तो आपको पता है, next आज़ता है, माली की है, grade 4 की है यह, तो चार पोस्टें है, पांच पोस्टें है, जिस मेसे, पांच है यह, तो तीन पोस्टें जो है, unreserved है, और SC और EWS की जो है, वो एक-एक है, 18,000 salary होगी, और दसमी की होनी चाहिए, guarding या horticulture का, organized university institution से, उसके पास diploma और जुरूरी है, तो यह पोस्टें आपकी निकली होई है, तो इनके form आप fill up कर सकते हैं, तो यह 31 आठ, रह सकते हैं, 2023, तो अभी ही, आज ही निकली है, तो इस परकार से यह, इसकी details थी, जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ठीक हैं, तो इस notification को आप, एक बार read कर लीजिएगा, और अपने अपने जो form हैं, आपको, मैंने जैसे आपको बताया है, कि 5 सिक्तमबर से यह form fill up होने जाने हैं, तो आप इन forms को जो हैं, जल्दी से आप fill up कर दिएगा, मैं ऐसी ही नहीं, और उन्दा जानकरी आपके लिए लेकर आओगा, ही मार्चल जॉप्स में, तब तक के लिए, जै हिंद, जै भारत! झाल